आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे bharat dynamics limited के बारे में। बहुत बड़ा एक्सपोर्ट ऑर्डर मिला है, क्या होगी इसकी समीक्षा और कैसे इस ऑर्डर से इनको फायदा मिलेगा। इसी ऑर्डर की तरह से नहीं, बट ये ऑर्डर आगे के ऑर्डर कैसे एक्सपोनेंशियली ग्रो कराएगा, समझाते हैं उस बात को। देखिए दोस्तों, bharat dynamics limited India की नंबर वन डिफेंस कंपनी है जो गवर्नमेंट की पीएसयू सेक्टर है। इसको एक तरह से आप कह सकते हैं अगर भारत की हमारी सीमाएं सुरक्षित हैं तो bdl का बहुत बड़ा योगदान है उसमें, चाहे वो आप जल सेना की बात करें, थल सेना की बात करें, चाहे वायु सेना की बात करें, हर सेना में इनके इक्विपमेंट यूज होते हैं। अब इन्होंने मोर्चा उठाया है कि ये अपने फ्रेंडली नेशन को भी एक्सपोर्ट करेंगे। जैसे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने ऑर्डर बताए थे उसके हिसाब से इन्होंने कहा है इनको एक बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है एक्सपोर्ट करने के लिए, और ये ऑर्डर किसी और चीज का नहीं, आकाश मिसाइल का है। जब आकाश मिसाइल चलती है तो इंडियन एरोस्पेस में किसी दुश्मन की मजाल है कि कोई आके पलक भी झपक जाए, और यही क्षमता अब हमारे फ्रेंडली नेशन को भी दी जा रही है through the mutual connect between governments. तो ये इनको बहुत फायदा देगा क्योंकि एक्सपोर्ट पे प्राइस प्रीमियम ज्यादा रहती है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को तो डिस्काउंट रेट में देना पड़ेगा क्योंकि उनकी कंपनी है, पर बाहर ऑर्डर करेंगे तो प्रीमियम रेट पे जाएगा, सेम प्रोडक्ट की क्वांटिटी पर बहुत ज्यादा मार्जिन मिलेगा। तो ये एक अच्छी खबर मानी जा सकती है। स्टॉक मार्केट पॉजिटिव रिएक्ट करेगा लॉन्ग टर्म की दृष्टि से अगर देखा जाए। दोस्तों, हमारे चैनल का एक रूल है five by five as a responsible channel हम आपको बताना चाहेंगे, अगर आप किसी भी स्मॉल कैप में निवेश करना चाहते हैं तो कम से कम पांच स्मॉल कैप को निवेश सेलेक्ट कीजिए और मैक्सिमम एक कंपनी में पांच परसेंट से ज्यादा निवेश मत कीजिएगा। ये रूल आपको जिंदगी भर आपकी वेल्थ प्रोटेक्शन में बहुत हेल्पफुल रहेगा। अब अगर हम बात करें bharat dynamics limited के विजन्स की, तो इन्होंने क्लियर कट विजन बनाया हुआ है कि आने वाले समय में अगर भारत को सारा का सारा कोई भी इक्विपमेंट चाहिए तो वो उन्हीं के थ्रू बनना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक्स सारी की सारी यहां पे तैयार होनी चाहिए इक्विपमेंट को लॉन्च करने के लिए, और साथ ही साथ में जितनी भी टेस्टिंग होती है वो सारी की सारी पूरी यहीं पे करेंगे। भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का विजन है कि भारत को आत्मनिर्भर भारत बनाना है, और आत्मनिर्भर भारत तभी बनेगा दोस्तों जब तक हम अपनी सुरक्षा प्रणाली खुद से तैयार ना करें, और इसके लिए bdl बहुत बड़ा योगदान देगा आगे आने वाले समय में। और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का कहना है कि वो भारत की ही नहीं बल्कि हमें अपने फ्रेंडली नेशन का भी ध्यान रखना है। तो जो हमारे फ्रेंडली नेशन है उनको अगर कोई इक्विपमेंट चाहिए तो वो हमसे लेके जाएं। जैसे अर्ली नाइनटीन सेवेंटीज में हम लोग इंपोर्ट किया करते थे, अब ऑब्जेक्टिव ये है मोदी सरकार का कि हमें एक्सपोर्ट करना है ये, और अपने सारी फ्रेंडली नेशंस को इसका विजन दिखाएंगे। जैसा आपने पता ही है, डिफेंस इंडस्ट्रियल बेस बनाना है, टर्नओवर उसका पच्चीस बिलियन होना चाहिए, जिसमें से आपका एक्सपोर्ट जो है कम से कम पांच बिलियन का होना चाहिए, और ये टारगेट दिया है पच्चीस पच्चीस, दो हजार पच्चीस तक का। तो इस बात का ध्यान रखिए, पच्चीस में से पांच बिलियन एक्सपोर्ट का होना चाहिए। और एफडीआई की लिमिट बढ़ानी जा रही है चौहत्तर परसेंट पहले 49% थी, तो उससे कंपनी बहुत तेज बढ़ेगी। अगर कंपनी को वेबसाइट को देखा जाए तो बहुत बढ़िया प्रोडक्ट रेंज है इनकी। आकाश मिसाइल, नाग मिसाइल, सारे रॉकेट लॉन्चर्स और मिलिट्री के लिए नाइट विजन, सारे के सारे स्पेशल इक्विपमेंट यहीं से प्रोड्यूस होते हैं और इसको चलकर आगे ये बहुत बढ़िया तरह से काम करेगा। मार्केट कैप की दृष्टि से 6300 करोड़ की कंपनी है, तो एक स्मॉल कैप की तरह से आप निवेश कीजिएगा इसमें। साथ ही साथ में अगर आप इसकी अर्निंग को देखें तो देखिए दोस्तों, अर्निंग में अभी तो सिर्फ यहां पर इनका अर्निंग जो हो रही है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मेन कंट्रीब्यूटर होता है, पर अगर आप आगे का टाइम देख रहे हैं तो जैसे एक्सपोर्ट ऑर्डर बढ़ रहे हैं वैसे वैसे इनकी अर्निंग भी बढ़ेगी और सबसे बड़ी बात है प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी। प्रॉफिटेबिलिटी क्यों बढ़ेगी? क्योंकि देखिए दोस्तों, आने वाले समय में अगर ये प्रॉफिटेबिलिटी होती है तो ये जो मार्जिन होगा ये बहुत तेजी से बढ़ेगा। यहां पर नेट प्रॉफिटेबिलिटी महज 26 करोड़ थी, इस बार उम्मीद है कि 50 करोड़ के आसपास आएगी यहां पर इस क्वार्टर में, और साथ ही साथ में आने वाले तीन क्वार्टर के अंदर ये 100 करोड़ को क्रॉस करनी चाहिए, क्योंकि एक्सपोर्ट ऑर्डर भरमार के आएंगे यहां पर गवर्नमेंट के पास। मार्च का क्वार्टर जनरली एक्सेप्शनल होता है इस कंपनी के लिए। अब अगर हम देखें यहां पर प्रमोटर की होल्डिंग 74% है, यहां पर डीआई की होल्डिंग 17% और पब्लिक की होल्डिंग 7% की है। इसमें यहां पर इंक्रीज कर रहे हैं, आने वाले समय में ये 49% के आसपास अपना रखेंगे, लिमिट को बढ़ाकर 75% कर दी जाएगी जो एक्सटर्नल एंटिटीज निवेश कर सकती हैं, जो कि एक अच्छा स्टॉक माना जाएगा, अच्छा एक्शन माना जाएगा स्टॉक के लिए। डिमांड, जितने प्रोडक्ट बढ़ते जाएंगे उतनी डिमांड बढ़ती जाएगी, तो ये प्रोडक्ट रेंज बढ़ाते जा रहे हैं, अपनी रिसर्च एंड डेवलपमेंट करते हैं और उसके बेसिस पर डीआरडीओ के साथ इनकी टाई अप है ताकि रिसर्च करके वहां से ये प्रोडक्ट बना के आगे लॉन्ग टर्म में इसको काम करेंगे। देखिए दोस्तों, अब ये शेयर स्टेबलाइज हो चुका है। जैसे अभी इन्होंने सेल ऑफर निकाला था उसके बाद एक बहुत बड़ा नीजर्क रिएक्शन आता है। देखिए जरा समझते हैं, ये जब जिस दिन अनाउंसमेंट किया था 384 पे Price क्लोज हुआ था और जो बंद हुआ उस दिन वो बंद होने के लिए 331 के आसपास क्लोज हुआ, जो ऑफिस का ऑफर अप्रॉक्सीमेटली उतने के आसपास था। उसके बाद मार्केट भी थोड़ा ढीले था, ये भी ढीले गया, 280 तक लो गया और अब इसने कंफर्टेबली 345 पर बंद किया है यहां पर Price. तो रिकवरी हो चुकी है, पूरी की पूरी स्टेबलाइजेशन हो चुका है, अब यहां से ऊपर जाने की संभावना है। गवर्नमेंट के बहुत सारे इनिशिएटिव चलेंगे, गवर्नमेंट की डिमांड आगे रहेगी बढ़िया, तो bharat dynamics limited का भी वैल्यूज बढ़ती जाएंगी और स्टॉक Price ऊपर बढ़ने की उम्मीद है। डिफेंस के ऑर्डर, बड़े-बड़े ऑर्डर चल रहे हैं इनके साथ, डिफेंस के साथ में टाई अप है और डिफेंस मिनिस्ट्री सारी के सारे ऑर्डर जो है bdl को ही देती है, कोई प्राइवेट कंपनी को नहीं दिया जाता है, जो कि एक अच्छा निशान माना जाएगा इस कंपनी के लिए। ये भारत की एक मिनी रत्न कंपनी है दोस्तों, और इसको आगे बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पूरी तरह से सहयोग दे रही है, सारे ऑर्डर यहां पे दे रही है और साथ ही साथ में इन्होंने इसको आगे बढ़ाने के लिए एक्सपोर्ट क्वालिटी के इक्विपमेंट भी बनाने की बात की गई है।
कंक्लूजन बात की जाए, देखिए कंपटीशन रिलेटिवली कम है इस क्षेत्र में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की अंडरटेकिंग होने की वजह से, तो वहां से गवर्नमेंट के जितने भी ऑर्डर आएंगे सारे इन्हीं को आएंगे, और एक्सपोर्ट खोलने के बाद तो इसमें तूफान ही आ जाएगा इनके पास, अब ज्यादा कंपटीशन करेंगे बाहर वाले देशों के साथ भी, ताकि अपने देश की छवि बढ़ाई जा सके। तो ग्रोथ फिनोमिनल है, आप चाहें तो इसको अपने पोर्टफोलियो में जरूर लगा के रखिए। दोस्तों अब हम एक पीजीएम एनालिसिस करते हैं जिसके थ्रू आपको बताएंगे कि क्या आपकी रणनीति होनी चाहिए स्टॉक में, अगर आपने फ्रेश एंट्री लेनी है या फिर आपके पास ऑलरेडी एंट्री है तो आपको क्या करना चाहिए, ये आपको समझना है। देखिए प्रोडक्ट, इसकी यूनिक प्रोडक्ट रहते हैं, कोई दूसरी कंपनी प्रोडक्ट को इस तरह से प्रोड्यूस नहीं कर सकती है इंडिया में। Growth opportunity, phenomenal growth opportunity है, गवर्नमेंट के जितने भी ऑर्डर आएंगे, डिफेंस की क्षमता हमेशा तेजी रखनी पड़ेगी क्योंकि हर कंट्री अपने डिफेंस बजट में रखती है बजट, तो इनको भी बहुत बड़ा हिस्सा मिलता है। और मार्जिन इंप्रूव होंगे आगे, जैसे जैसे एक्सपोर्ट ऑर्डर बढ़ेंगे इनके, वैसे वैसे मार्जिन भी ऊपर बढ़ेंगे। तो हमारी सिंपल कंक्लूजन है कि आपके पोर्टफोलियो में अगर bdl अभी तक नहीं आया है दोस्तों, तो एक पंचवर्षीय योजना की तरह इसको पैसे लगा के देखिए और फिर बताइएगा पांच साल के बाद इस स्टॉक में आपको क्या मिला है। बाय सारे का सारा पैसा एकदम करंट लेवल पर मत बाय कीजिएगा, तीन लेवल आपको बताएंगे जिस लेवल पर स्टैगर्ड मैनर में हम जैसे स्ट्रेटजी बताते हैं। आइए चलकर टेक्निकल एनालिसिस करते हैं। तो सबसे पहला जो लेवल आपको खरीदना है दोस्तों इसका, देखिए यहां से अगर आप खरीदने की कोशिश करेंगे तो 333-34 के आसपास एक पहला रेंज रहेगा जो आप खरीद सकते हैं। दूसरा रेंज हमारे हिसाब से 310 का रेंज रहेगा। ये दोनों रेंज आपको मिल जाने चाहिए। मार्केट में कोई भी नी जर्क रिएक्शन आता है तो आपके पास स्टैगर्ड मैनर है। और अपना तीसरा रेंज के लिए आप कैश बचा के रखिए, 285 का रेंज है, अगर कभी आता है, नहीं आता है तो कैश रखेंगे, अगर आता है तो इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर लीजिएगा। अब अगर कुछ स्टडीज ऐड की जाए इसमें आपके दिखाने के लिए ताकि आप समझ पाए कि कैसे इसकी आगे की रणनीति होनी चाहिए, तो देखिए दोस्तों, अगर हम यहां पर बुलिंजर बैंड आपको दिखाएं, पहले वेल हम अपना पहले एलिगेटर इंडिकेटर दिखाते हैं, one of our favourite indicator. इसने यहां से डायनेमिकली मूवमेंट अप दिखाना शुरू किया है और गैप बढ़ता जा रहा है, जो कि एक अच्छा साइन है पॉजिटिव मोमेंटम दिखाने के लिए। दूसरी चीज, अगर बुलिंजर बैंड दिखाएं तो बुलिंजर बैंड के अपर रेंज में है, इसीलिए आपको 335 के आसपास का रेंज बताया है, वहां पर आप खरीद सकते हैं इसको अपने रेंज के लिए, बीच में आने की कोशिश करेगा बुलिंजर बैंड के मदद से। स्टडीज में अगर हम आरएसआई दिखाएं आपको, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडिसीज, तो आरएसआई के साथ में आपको दो चीजें ध्यान रखनी है दोस्तों। ये पेयर हमारा बहुत कॉम्बिनेशन, हम इसके लिए टेक्निकल एनालिसिस की वीडियो भी बनाए हुए हैं। आप अगर सुपर ट्रेंड और आरएसआई को कंबाइन करके देखेंगे तो आपको बहुत फायदा मिलेगा। आरएसआई यहां पर बोल रहा है 57 और सुपर ट्रेंड बोल रहा है 318, जो कि एक अच्छा साइन है आपके लिए बाइंग करने के लिए लॉन्ग टर्म में। ये एक बढ़िया स्टॉक बन जाएगा आने वाले समय में।
अब एक लास्ट स्टडी हम इसमें आपको ऐड करके दिखाएंगे, मैकडी। मैकडी से आपको क्या पता लगता है? मैकडी से आपको अर्ली इंडिकेशन मिल जाता है कि कहां पर क्या ग्रोथ हो सकती है, कितना तेजी से स्टॉक बढ़ेगा। अब देखिए दोस्तों, टेक्निकल पैरामीटर के बेसिस पर मैकडी ने यहां पर बाय सिग्नल जनरेट किया हुआ है, जो कि एक इसका मोमेंटम साइन है। जिन तीन लेवल को हमने बताया है उन तीन लेवल पर आप खरीदिए, इसका लॉन्ग टर्म का टारगेट आपको अभी बताते हैं। देखिए दोस्तों, यहां से और कैश हमने हमेशा अपने 20% पोर्टफोलियो में रखिएगा जरूर। इसकी वैल्यूएशन अगर देखी जाए तो लेटेस्ट क्वार्टर के बेसिस पर इसकी वैल्यूएशन है 260 under value, fair value range रहेगी 280 से 350 और ओवर वैल्यू रेंज रहेगी 410 से 520 के बीच में। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर बटन दबाना। Please consult your financial adviser before investing in trading. हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी की हैंड होल्ड कर कर ट्रेडिंग सिखाएंगे एक महीने के लिए आपको। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो एक महीने का ट्रायल कर सकते हैं। पेड सर्विस 8000 रुपीज चार्जेस है उसके लिए। और अगर आप टेक्निकल वर्कशॉप ज्वाइन करना चाहते हैं टेक्निकल एनालिसिस के लिए तो उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। आपको स्टॉक लर्निंग मिलेगी और मेंटरिंग मिलेगी। इसका टारगेट आने वाले ढाई साल से तीन साल के लिए 650 रुपए का है हमारी तरफ से। ये वीडियो आपको प्रस्तुत है। आपका समय देने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।